हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel civil engineer on site में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं plaster में यूज़ होने वाले chicken mesh या मुर्गा जाली के बारे में। इस वीडियो में आप देखेंगे कि मुर्गा जाली को आपको लगाना कहाँ कहाँ होता है और इसका पर्पस क्या होता है लगाने का। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम। देखिए, मुर्गा जाली हम लोग जनरली कंक्रीट और ब्रिकवर्क के joints पे लगाते हैं ताकि उनमें क्रैक्स ना आए। क्रैक क्यों आते हैं? देखिए क्या होता है ना कि जो कंक्रीट होता है वो अलग मटेरियल होता है और जो ब्रिक वर्क होता है वो अलग मटेरियल होता है। अलग अलग मटेरियल होने के कारण इनके थर्मल ऑफ कोफिशिएंट जो होते हैं वो डिफरेंट डिफरेंट होते हैं। तो जब टेम्परेचर में वेरिएशन होता है मौसम बदलने के कारण, तो ये दोनों मटेरियल होते हैं वो एक्सपेंड और कॉन्ट्रैक्शन करते हैं, जिसके कारण हमारे क्रैक आने के चांसेस हो जाते हैं plaster में। तो उसको प्रिवेंट करने के लिए हम लोग हम chicken mesh या मुर्गा जाली का यूज़ करते हैं। दोस्तों, मुर्गा जाली का यूज़ इसके अलावा आप जो इलेक्ट्रिकल की कंड्यूटिंग होती है वहाँ कर सकते हैं। साथ ही साथ आप प्लम्बिंग की जो पाइप्स होती हैं उनको कवर करने के लिए भी कर सकते हैं। इसके अलावा जो ड्रेनेज पाइप्स होते हैं वहाँ पे क्रैक आने के चांसेस सबसे ज़्यादा होते हैं, तो वहाँ पे भी आप इसका यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों, सिविल कंस्ट्रक्शन साइट्स पे आपको दो प्रकार की जो मुर्गा जाली है वो वाइडली यूज़ होती दिखेंगी। एक एमएस की होगी और दूसरी फाइबर की होगी। जनरली आपको एमएस की ज़्यादा ही दिखेगी, पर मेरा मानना है कि एमएस की जो जाली होती है उसको आपको जो आपकी आउटर वॉल है वहाँ पे लगाने से बचना चाहिए, क्योंकि कुछ समय बाद जो एमएस की जाली होती है वो करोड़ होके ख़राब हो जाती है, वहाँ से plaster गिरने लगता है। वहीं फाइबर की जाली में ऐसा कुछ देखने को नहीं मिलता। और साथ ही साथ आपको जो फाइबर की जाली है वो थोड़ी सी कॉस्टली ज़रूर बैठती है एमएस से, पर लॉन्ग रन में ये आपकी ड्यूरेबल निकलती है एमएस की जाली से। तो चलिए देखते हैं दोस्तों मुर्गा जाली को कैसे लगाया जाता है। मुर्गा जाली लगाने के लिए सबसे पहले आपको सरफेस को अच्छे से पानी से तरी कर लेना है, उसकी क्योरिंग कर लेनी है। उसके बाद आपको एक सीमेंट पेस्ट बनाना है और जैसा कि आपको वीडियो में दिख रहा है, इस सीमेंट पेस्ट की मदद से आपको मुर्गा जाली को जो आपके कंक्रीट और ब्रिक वर्क के जो joints हैं वहाँ पे लगाते हुए चले आना है। दोस्तों, अगर आप एमएस की जाली यूज़ कर रहे हैं तो आपको नेल की सहायता से पहले उसको इंस्टॉल कर लेना है, फिर उस पर सीमेंट पेस्ट लगा देना है। जो आपकी एमएस की जो जाली होती है उसका इंस्टॉलेशन थोड़ा सा टफ होता है एज़ कंपेयर टू फाइबर की जाली। दोस्तों, इस प्रकार से हम लोग मुर्गा जाली को साइड पे इंस्टॉल कर लेते हैं। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया हो। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमको और मोटिवेशन मिल सके आगे की वीडियोस को बनाने के लिए। धन्यवाद।